हलो गाईज दिस इस विपिन बलोनी वेलकम तो माई चैनल आई होप यू आ डूइंग वेल आप सभी अच्छे से होंगे मज़ी में होंगे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच ऐसी बुक्स की जो कि किसी भी बिगिनर फोटोगरफर के लिए बहुत जादा बिगिनर को फोटोगरफर के लिए तो बना कोई देर क्या हम स्टार्ट करते हैं तो अब् neurology रहा हैं तो फिकशो को बीद्ट की पैतार अच मुछरम सीज सीरीओ ठादाटर फोटोगरफर वाइच अपनीम्र पांडेफरिफर सह न शिस्यादार करने षंश向र फोटोगरफर और बेस्ट टीचर्ज में इनका नाम आता है फोटोग्रफी की फील्ड में तो इनकी यह जो बुक है यह अपडेटेड और न्यूली एडिटेड वर्जन है इनकी ओरिजिनल बुक का जो कि 1994 में ओरिजिनली पब्लिश होई थी जिसका नाम यही था अपडेटेड वर्जन है और इस बुक में जो फोटोगरफर हैं ब्रूस बानबॉम इन्होंने सौ से भी जादा इलस्टेशन्स दी हुई हैं जो की ब्लैक और इन वाइट और कलर्स दोनों में हैं और इनके अलावा अलग-अलग चार्ट्स टेबल्स और बहुत सारे अलग-अलग जो हैं लिए या बिगिनर या एडवांज किसी भी लेवल के फोटोग्रफर के लिए बहुत ही ज्यादा हल्फुल हो सकती है चीजें ओर इस बुक की जो खास बात है वो यह है कि इसमें जो है जो फोटोगरफर हैं वो हमें डिजिटल और ट्रेडिशनल दोनों तरीके से फोटोग इसके अलावा, ये सिर्फ मैं कहूंगा एक टेकनिकल बुक नहीं है, ये वेल ब्यॉअन्ट जाती है टेकनिकल आस्पेक्ट्स के और फिलोसॉफिकल और क्रेटिव आइडियास के बारे में ये बुक बात करती है, तो ये बुक बहुत बहुत इमपोर्टेंट झाली यूचु जिन्होंने की 2009 के around अपना career start किया था और इन्होंने ये book लगी बहुत ही contemporary photographers में से एक हैं और इस book में collecting souls में इस book के अंदर जो writer हैं उन्होंने अपने अपनी personal approach के बारे में बताया है street photography के regarding और बहुत से inputs दिये हैं अपने personal experiences से जो की इनको हुए हैं जितने भी सालों में जितने सालों से ये काम कर रहे हैं उसमें जो भी इन्हें personal experiences हुए street photography के regarding वो सभी इन्होंने इस book में share किये तो अगर आप street photography को समझने में interested हैं और उस पे interested हैं तो आप जरूर इस book को consider कीजिए जो की है Robert Rodriguez Jr. की किताब और यह बहुत एक छोटी से किताब है और मैं इसके बारे में आपको बताना चाहता हूं कि जो यह जो book है basically यह एक blog post के मतलब जरीय बनाई गई है एक blog था Robert Rodriguez Jr. का Beyond the Lens उस blog post से related ही यह एक book इन्होंने compile कि है और यह बहुत एक छोटी से किताब है जादा बड़ी किताब नहीं है और यह जो book है यह deal करती है art and craft जो की landscape photography से related है और बहुत ही holistic perspective से हमको landscape photography के बारे में बताने की कोशिश करती है सिर्फ उसकी outline ही नहीं बलकि एक पूरे तरीके से हमें landscape photography क्यों की जाती है क्या उसके अंदर motivation होती है क्या passion होता है और क्या creative mindset होता है landscape photography को करने के पीछे बहुत सारी जो किताबे होती है वो सिर्फ gear और technical aspects के बारे में बात करती है यह उन किताबों में से एक है जिसमें की जो writer है वो motivation जैसा मैंने बताया motivation पैशन और creative vision के बारे में बात करते है landscape photography के perspective से और यह जो book है यह बहुत ही मतलब real world experiences पे based है जिसमें की photographer अपने experiences हमारे साथ में share करते है कि किस तरीके से उनको क्या-क्या problems आई landscape photography करने के दौरान और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनको की उन्होंने overcome किया और बहुत मौकों में इस book के अंदर जो writer है वो हमें अलग-अलग images की help से बताते हैं कि किस तरीके से उन्होंने एक particular image को click किया या क्या problems उनके बीच में आई जब वो एक particular image शूट कर रहे थे तो मतलब एक-एक image के तरीके से उन्होंने हमें बताने की कोशिश की है images के through और पूरी process बताईए उस image को click करने की पीछे की क्या process थी और क्यूं उन्होंने click की और क्या उनकी motivations थी life में जो कि वो painter से draw करते थे या अलग-अलग medium के artist से वो inspiration draw करते थे उन सभी चीजों के बारे में इनोंने इस book में बताया है जिसका नाम है insights from beyond the lens तो इस book को भी आप जरूर consider कीजिए so the fourth book that we will talk about is called shooting in shitty light which is written by Lindsay Edler and Eric Welland अब यह जो book है यह बहुत unique book है मतलब अपने time के तो बहुत unique book है क्योंकि इस book में writers ने कुछ अलग किया था इससे पहले कि जितनी भी books थी वो बात करती थी natural light के बारे में या सही lighting condition के बारे में बट यह जो book है इसमें हुआ क्या है कि इसमें जो writer है वो 10 worst light situations के बारे में बात करते हैं क्योंकि बहुत बारी आपने देखा होगा कि ऐसा होता है कि photographers को हमेशा ideal situation नहीं मिलती shoot करने के लिए बहुत बारी ऐसा होता है जबकि overcast condition होती है या midday में आपको shoot करना पड़ता है या low light है या कहीं पर indoors के अंदर fluorescent light का use ज्यादा हो रखा है अगर indoors में अगर shoot हो रहा है या mixed lights है तो ऐसे में बहुत ज्यादा adverse light situations create हो जाती है जहां पर की light इस तरीके से आपको problem में डाल रही होती है कि एक beginner को समझ नहीं आपाता कि किस तरीके से इन problems को tackle किया जाए as a photographer तो यह जो बुक है इसमें practical ideas जो है writers ने दिये हैं कि किस तरीके से हम यह problems को overcome कर सकते हैं और दस ऐसी worst light situations के बारे में बात किया है और इनके practical solutions देने की इस book में कोशिश की है और यह भी बताया है कि क्यूं एक particular solution जो है वो किसी दूसरे solution से better रहेगा किसी एक particular condition में तो यह book बहुत ही अच्छी book है क्योंकि पहली बार इसमें practically बात की गई है एक beginner photographer के perspective से और beginner photographer के जो questions हो सकते हैं उनको इसमें address किया गया है कि क्योंकि lighting situations पर हमारा control नहीं होता वो हमें देखना पड़ता है कि कौन सी lighting situation हमें मिल रही है shooting के लिए तो हमें उसी के called direction and quality of light written by neil van nikirk so यह जो book है यह deal करती है again lighting से related और यह basically portrait photography के perspective से है इस book में जो photographer है और जो writer है वो हमें बताने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से हम एक poorly lit images images को भी जो है एक well crafted और masterful images में हम change कर सकते हैं और किस तरीके से जो है एक बेकार lighting वाली situation में भी हम बहतरीन portraits click कर सकते हैं and यह जो book है यह आपको मतलब confidence देती है self confidence देती है जिससे की जो shooter है you can you can think on your feet and and photograph any portrait subject anywhere आप किसी भी portrait subject को कहीं पर भी shoot कर सकते हो क्योंकि इस book में हर lighting condition के बारे में different lighting conditions के बारे में जो है बात की गई है और किस तरीके से lighting conditions में आप better drink portraits click कर सकते हो इसके अंदर जो है exposure के बारे में बात हुई है मतलब natural light के बारे में बात हुई है फिर off camera flash हो in camera flash हो या heart sunlight हो बहुत सारी अलग-अलग lighting conditions के बारे में बात की गई है कि उन lighting conditions में किस तरीके से हम जो है well crafted portraits और प्लस जो ये book है ये डील करती है उन सारी अगें प्रैक्टिकल प्राब्लम्स जो की एक beginner को हो सकती है photography स्टार्ट करते टाइंब और यह जो book है particularly portrait से related है तो portrait 스ोटडरीफ को इसमें जाधा influence दिया गया है photography को इसमें जादा influence दिया गया है और इसमें बताया गया है कि किस तरीके से अलग-अलग छोटी-छोटी चीजों को हम change करके किसी भी एक बुरी situation में भी बहतरीन portraits क्लिक कर सकते हैं तो अगर आप एक beginner हो और portrait photography में आपका interest है तो आप इस book को ज़रूर consider कीजिए इसका नाम है direction and quality of light by neil van nikirk so that's it guys ये थी 5 books जो कि मैं consider करता हूं और मैं recommend करता हूं हर उस photographer को जो कि एक beginner photographer है और start कर रहा है photography सीखना तो आपको ज़रूर ये किताबे पढ़नी जाएं बाकि that's it from this video I hope ये video आपको अच्छी लगी होगी और काफी helpful लगी होगी तो that's it from the video and मैं आपको अगली वीडियो में मिलूंगा so till then take care have fun and stay safe guys bye bye take care